यह हमारा कल्चर देखिए हमें चौजा में आपने सेवा करने का मोका दिया तो हमने सबसे पहले राश्पती बनाए रामनाथ कोविड जी एक दलीत को हमें 2019 में दूसरी बार मोका मिला तो हमने राश्पती के रुप में आदिवासी बेटी को देश के राश्पती के रुप में द्रवपदी मूर्मी जी को पसंद किया और कॉंग्रेस ने इसका परपूर विरोध किया मैं बहुत सोच रहा था कि द्रवपदी जी जिनकी बहुत अच्छी प्रतिष्ठा है आदिवासी समाज की एक प्रतिष्ठी बेटी है उसको हम राश्पती बना रहे हैं तो कॉंग्रेस उनको हराने के लिए इतनी महनत क्यों कर रही है कॉंग्रेस आदिवासी को नाराज क्यों कर रही है मैं सोचता रहता था लेकिन मुझे समझ नहीं आता था मुझे लगता है ठीक है यह साजादे का दिमाग ऐसा है तो शायद वो द्रवपदी शी का भी रोत कर रहा है उनको चुनाओं में हराने के लिए निकल पड़ा है लेकिन मुझे आज पता चला कि एक कॉंग्रेस पार्टी द्रवपदी मुर्मू जो एक आदिवासी बेटी थी उसको हराने के लिए क्यों मैदान में उतरे थे आज मुझे पता चला कि अमेरिका में यह शाहजादे के एक अंकल रहते हैं यह शाहजादे के अंकल पूंको फिलोसफरेंट गाइड है और जैसे क्रिकेट में आजकल थड़ एंपायर होता है ने कोई कनफीजन होते थो थड़ एंपायर को फूस्ते हैं और वैसे ही ये सहजादे ये थर्ड प्लेयर को confusion होते तो सला लेते हैं ये सहजादे के philosopher and guide uncle ने बड़ा रहस्य खोला है। उसने कहा है कि चीन का चमडी का रंग काला होता है ये सब आफरीका के हैं मतलब आप सबको मेरे देश के अनेक लोकों को चमडी के रंग के अधार पर उन्होंने इतनी बड़ी गाली दे दी। तब चाकर कि मुझे समझाया कि चमडी का रंग देख करके उन्होंने माल लिया कि ये द्रवपदी मुर्मु भी आफरीकन है और इसलिए उनकी चमडी का रंग काला है तो उनको हराना चाहिए। ये सोच आज पहली बार मुझे तो पता चला कि ये दिमाग कहां काम कर रहा इनका ये देश को कहां ले जाएंगे। अरे चमडी का रंग कोई भी हो हम तो स्रीक्रस्टे की पूजा करने वाले लोग है जिसकी चमडी का रंग यहां हम सब जैसा रंग था। साथियों मैं एक गंबीर सवाल आज आपको पूछना चाहता हूँ। मैं पहले चाहूंगा कि तेलुगों में उसका अनुबाद हो ताकि मेरा सवाल मैं सही तरीके से आपको पूछ सकूँ। साथ्वियों मेरा सवाल है और आप तेलू को मैं बोलने के बाद मुझे चबाब दे रहा हूँ क्या हमारे देश में ये सहजादे मैं बहुत गुस्से में हूँ आध दोस्तों मुझे कोई गाली दे मुझे गुस्सा नहीं आता है मैं सहन कर लेता हूँ लेकिन आज सहजादे के फिलोसोफर ने इतनी बड़ी गाली दी है जिसने मुझे में गुस्सा भर दिया है कोई मुझे बताईए क्या मेरे देश में चमडी के रंग के अधार पर लोगों यह योग यताता है हो जी क्या है चमडी के रंग का खेल सहजादे को किसरे इजाज़त दी है समिधान सर पे लेकर के नाचने वाले लोग चमडी के रंग के अधार पर मेरे देश वास्यों का अपमान कर रहे हैं सहजादे आपको जवाब देना पड़ेगा चमडी के रंग के अधार पर मेरे देश वास्यों का अपमान मेरा देश सहन नहीं करेगा और मोदी तो कता ही नहीं करेगा